Good morning students, पिछले वीडियो में पार्ट 9 पुर्द केंगें, टीम पुर्द केंगें, आज हुन पढ़ेंगें पार्ट 10, बिलियर, बिलियर क्या है यह यह खेल भी, बिलियर क्या है यह भी यह खेलें, जो छड़ी द्वारा और विस पे गेद रखकर खेला जाता है, बिलियर टीम होते हैं, पहला है कैरम बिलियर, उन मेचों पर खेला जाता है, जिक में कोनों पर छेद पैटे नहीं होते हैं, प्राय ऐसे, प्राय मेच की लंबाई लगभा 10 पुर्द होती है, इसकी कैरम बिलियर, इसमें कोई छेद नहीं होता है, इस मेच की चौट क्या है लगभा 10 दूसरा है स्कूनर और इंग्लिस विडियर्ट। दूसरा क्या है? स्कूनर और इंग्लिस विडियर्ट। छब पाकेट वाली मेज पर खेला जाता है। इस मेज 12 फुट लंबी और 6 फुट चोड़ी होती है। इस मेज की लंबाई कि प्यूटी है? 12 फुट लंबी होती है और 6 फुट चोड़ी होती है। तीसरा फुलिया अमेर्टी विडियर्ट। फुलिया अमेर्टी विडियर्ट। छए पैकेट वाली मेज पर खेला जाता है। इस मेज की लंबाई 7, 8 या 9 इंच की होती है। आई हम इसके विशे में कुछ जांगे। कौलबाल का खेल सुलहवी सताब्दी में इंग्लैड में खेला जाता था। या खेल खेल खुले लंब में चार इंच की लकड़ी और लकड़ी के हतोड़ों के साथ खेला जाता था। या एक टतार का लांग बिलियर था। अब यह हम आपको इसके बारे में बता दिये हैं। अब आप अपना बुक खोलिए। देखे टेस नमबर 13। आज हम सहाथा करश्पी मदर से हम आज आपको इसमें धर्वाते हैं। और आप अपने बुक में भरें। देखें। यह आपका चित्र बनाओं बारें। यह कौन सा चित्र इसको आपको देखें। वहां भरनाल है। पहले में देखें। क्या दे… पहले चित्र रहे है बिलियर्ड्स बिलियर्ड की देज। पहला चित्र क्या अ होगे। बियियर्ड की देज। इसको आप दाखें। दूस्रे में, तेखें दूसरा आपके किया बना माचितर, इसमें क्यूं गे? क्या बने क्यूं गे? क्यूं गे? पीजने में देखे, ये फीकर देखे, बना हुआ है, इसके क्या बरेंगे, बेज, क्या बरेंगे, बेज, फीट, पॉर में देखे, ये आपकी कर बना हुआ है, इसमें क्या बरेंगे, रेज, फीट, पाइन में देखे, यह देखते, आपके यह खिलचार्बहाई वहाँ अजिसको क्या कहेंगे? जीशार आपकेशा किहां फहरेंगे? जीशार फिन पाउस्वे में देख़्ेए यह इस्टीट की तरहँ पहेगे? सिक्स्वाले में तेखे क्यों भी रिष्टेव ए पिर साथे में देखिए, यह आपका टेबल बना उपर है, इसको क्या करेंगे? इसको क्या करेंगे? इसको क्या करेंगे? इसको क्या करेंगे? इसको बहर लिजेगा और काप्यों में भी लिखकर इसको पुल्दा उतर डालेगा, शेकिए